नमस्कार में रवीना, MNS ग्योज लाइम में आप सभी का स्वागते, खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक दजराज की हेडलाइन पर जमशेट पूर में घर में घुसकर बददबंगों ने मैला के साथ की मार्पी दो आरुफ पी गिरफतार नएदिली में मैला की मिली लाश, बलतकार के बाद हत्या, गोन्या में अपने सविदान अधिकार के लिए उत्री लोधी समाज, S.D.O. अफिस के सामने एक दिन का धर्ना आंदोलन अब खबरे विसार से जमशेतपूर में घर में घुसकर दबंगों ने मैलाओ के साथ की मार्पी दो आरुपियों को गिरफतार किया है जिले के परसे सुहुट थाने शेत्र अंदरगल, बरी गोडा शेत्र में घर में घुसकर मार्पिट करने आए दो यूउकों को मैलाओने पकड़ कर जम कर पिटा मैलाओने आरुपियों के पास से एक देसी कटा भी चिन लिया इसके बाद मैलाओने घटना पुलिस को दी, डी एसपी ने शिकार दर्च कराने के बाद मैलाओने घटना को पुलिस को जन करी नैदिली में मैला की मिली लाश, बलातकार के बार हत्या, समय पुरबाद एरिया में एक मैला का शव मिलने से संसनी मज गई परिजोन ने बलातकार के बाद हत्या की आशंकार जताई है पुलिस पूरे मामले की जाच में जूटी है मराधा समाज के बाद अब अपने सविधान अधिकार के लिए उत्री लोधी समाज केंद्र की OBC सुची में शामिल करवाने हितु गोन्या लोधी समाज का हजारों लोगों के साथ गोन्या में रेली एव SDO ओफिस के साथ ने एक दिन का धना आंदोलन तो खबरों में आज के लिए इतना ही MNS News Live देखने के ले MNS Hindi आप आज ही प्लेश्टों से डाउनलोड करें और हमारे चानल को सब्सक्राइब करें तब तब के लिए रन्याबाद